जादा यहां आने के वज़े से आमें जस्नमेट लगाया गया है तो दिन में हमें सूचना मिली थी कि स्वारम जोगिदास का गाव में आया हुआ है तो हम लोग यहां आये गाड़ी लेके तो दिन में यह स्वारम गूम रहा था तो हमने इसका इंजार किया कब यह बैठेगा तो साम के वक्त में यह बैठ गया तो फिर हमने माइक्रो ने से हमने यह माइक्रोला से हमने इसका कंट्रोल किया साम में यह कंट्रोल किया उसमें य और टीडी देने की अंड़ा देने के वस्ता में थी यदि इसाम को ये कंट्रोल नहीं होता तो रात में अंड़े दे दे थी और आगे बहुत ही नुक्सान होता तो इसको पूरे स्वारम को हमने नश्ट कर दिया इधर और मेरे पांस मर्वे में गवार भी जा हुआ है इसमें आज से दस बारा दिन पहले टीडी आई थी तो टीडी ने यहां पे जो तीन चार दिन तक पड़ाओ लिया और पड़ाओ में अंड़े पैदा कर गई अब बर्शाथ होने के बाद इसमें बहुत ज़्यादा फाका हो गया है अब इस फाके कंट्रोल के लिए हमने कर्शी विबाग को बोला तो कर्शी विबाग वाड़ा हमें कोई कलोरो फार्षवास बी सीसी बारा सो एमल डालने के लिए बोला गया है और बहुत ज़्यादा यह फाका हो रहा है और फसल को बहुत ही ज्यादा नुक्षान हो रहा है व्यूत है और भी हम इसके उपाई के लिए भागदोर कर रहे हैं और सफरे कर रहे हैं तो आप चार दन से देरा डालके बेती है और काफी नुक्षान किया है और जो सेंटर की तरफ से बेजे हुई है टीमों वह चिड़काओं भी कर रही है काफी काट्रोल में है पर तो नुक्षान बहुत सारा किया है